हेलो ट्रेडर्स, मैं विद्यासागर, हमारे यूट्यूब चैनल में आप सभी का हार्दिक स्वागत है। चलिए देखते हैं कल मार्केट कहां पे मोमेंटम कर सकता है एंड हमें कहां पर बाइंग और सेलिंग देखने को मिल सकती है। जैसा कि दोस्तों आज के दिन हमने आप सभी को एच सी एल टेक का 1090 का कॉल दिया था जो कि 11 के लेवल पर। तो दोस्तों जैसे ही इस कॉल ने यहाँ पे 11 का लेवल क्रॉस किया तो आप सभी को दोस्तों यहाँ पे 14 तक के ईजिली टारगेट्स देखने को मिले। तो अगर दोस्तों आपने यहाँ पे एक लॉट भी बाय किया होता तो आपको ईजिली 2000 रुपये का प्रॉफिट हो गया होता। तो अभी आप किस चीज़ का वेट कर रहे हैं, जल्दी से जाइए Power of Setups, ये हमारा प्रोफेशनल चैनल है, तो आप जाके इसको ज्वाइन कर सकते हैं, जिसका लिंक आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में प्रोवाइड कर दिया जाएगा। तो जैसा कि दोस्तों अभी हमने यहाँ पे बैंक निफ्टी का 15 मिनट का चार्ट ओपन कर लिया है। तो अगर आप देखेंगे तो आज मार्केट यहाँ पे अच्छा खासा गैप ओपन हुआ, लेकिन यहाँ पे मार्केट ज़्यादा देर तक सस्टेन नहीं कर पाया। आप देखेंगे मार्केट ऊपर तो गया फिर थोड़ा सा, लेकिन यहाँ पे लास्ट टाइम मार्केट का एक रजिस्टेंस था जो मार्केट ने आज यहाँ पे रजिस्टेंस लिया और यहाँ से आप सभी को फिर मार्केट कंटिन्यू डाउनफॉल होते हुए दिखा। लेकिन दोस्तों यहाँ पे आप देखेंगे तो एक मार्केट का यहाँ पे एक हाई था जहाँ पे मार्केट ने एक सपोर्ट लिया और दोस्तों यहाँ से फिर मार्केट थोड़ा सा ऊपर जाने की कोशिश तो किया, लेकिन यहाँ पे ज़्यादा देर तक ऊपर नहीं सस्टेन नहीं कर पाया और फिर दोस्तों आप सभी को यहाँ पे इमीडिएटली फिर यहाँ से ज़्यादा बड़ा फॉल देखने को मिला। और दोस्तों आप देखेंगे तो यहाँ पे आप, अ, 42,200 के आसपास से मार्केट ने एक अच्छा खासा रिवर्सल भी लिया, लेकिन दोस्तों आप देखेंगे तो यहाँ पे जो एक सपोर्ट बन रहा था यह फिर मार्केट के लिए एक रेजिस्टेंस की तरह एक्ट करने लगा और फिर दोस्तों मार्केट फिर यहाँ से कंटिन्यूसली आप सभी को फॉल होते हुए दिखा है। तो आज मार्केट ने यहाँ, यहाँ पे लगभग 42,050 से 60 तक के यहाँ पे लेवल ईजिली मार्केट ने आज टेस्ट किए हैं। तो कल के लिए देखते हैं हमारे यहाँ पे क्या लेवल्स और टारगेट्स हो सकते हैं। अगर मान लीजिए दोस्तों मार्केट यहाँ पे फ्लैट ओपन हो जाता है 42,150 के आसपास, तो आपको क्या करना है, तो आपको थोड़ा सा दोस्तों यहाँ पे एक रेंज देखना है। 42,000 का एक ले-, एक राउंड लेवल है, तो आपको दोस्तों इस लेवल का वेट करना है। और दोस्तों अगर हम यहाँ पे अपसाइड की बात करें तो मार्केट थोड़ा सा अभी यहाँ पे स्ट्रगल फेस कर सकता है, क्योंकि H D F C bank के देखिए काफ़ी अच्छे रिजल्ट आने के बावजूद भी यहाँ पे H D F C bank gap up तो ओपन हुआ, लेकिन वहाँ पे सस्टेन नहीं कर पाया था, जिसके चलते यहाँ पे आप सभी को थोड़ा सा बैंक निफ्टी में सडनली फॉल देखने को मिल गया। तो अभी देखिए हमारे लिए अगर हम अपसाइड की बात करें तो यहाँ पे एक स्विंग है और हम यहाँ पे डाउन साइड की बात करें तो हमारे लिए यहाँ पे एक राउंड लेवल है। तो हमारे लिए अभी ये लेवल्स काफ़ी इंपॉर्टेंट होने वाले हैं। तो अगर मार्केट कंटिन्यूसली यहाँ पे 42,000 के राउंड लेवल को क्रॉस करता है तो हम डाउन साइड की पोजीशंस को बना सकते हैं। और दोस्तों हमारे जो टारगेट्स होने चाहिए वो, वो 41,900 और 41,800 के हमारे टारगेट्स यहाँ पे हमें देखने को मिल सकते हैं। क्योंकि दोस्तों लास्ट टाइम मार्केट ने यहाँ पे सपोर्ट लिया था तो हमें दोस्तों एटलीस्ट फिर यहाँ तक के ईजिली टारगेट्स देखने को मिल सकते हैं। अगर दोस्तों हम अपसाइड की बात करें तो जब तक कि दोस्तों मार्केट यहाँ पे इस जोन को यहाँ पे ब्रेकआउट नहीं करता है, क्योंकि आप देखेंगे तो आज मार्केट यहाँ पे ब्रेकआउट करने की कोशिश कर रहा था, लेकिन यहीं से इमीडिएटली आप सभी को फॉल देखने को मिला है। तो मार्केट जब भी यहाँ पे फर्स्ट टाइम जाएगा तो दोस्तों आपको थोड़ा सा यहाँ पे वेट करना है। अगर वो ये जोन बना के यहाँ पे निकलता है तो दोस्तों आप सभी को यहाँ पे ब्रेकआउट देखने को मिल सकता है। देखिए यहाँ पे क्या हुआ, अगर हम आज की बात करें ना तो market immediately gap up open होने के बाद ऊपर की तरफ गया। अगर हम लोग देखेंगे तो इकतालीस हज़ार आठ सौ से मार्केट यहाँ पे डायरेक्टली अपसाइड की तरफ हम बात करें तो लगभग यहाँ पे 900 पॉइंट का यहाँ पे ट्रैवल हो चुका था एक वे में। तो मार्केट में दोस्तों इसलिए आप सभी को प्रॉफिट बुकिंग देखने को मिली, क्योंकि बायर्स को यहाँ पे अच्छा खासा पैसा मिल गया था। और फिर दोस्तों यहाँ पे एक रेजिस्टेंस लेवल भी था, तो मार्केट ने यहाँ पे एक रेजिस्टेंस इसलिए लिया। अगर दोस्तों देखिए क्या होता है ना, जब भी मार्केट इस तरह का जोन बना के ब्रेकआउट करता है ना तो वह ब्रेकआउट फिर अच्छा माना जाता है। तो इस तरह का अगर ब्रेकआउट कल के दिन हमें यहाँ पे देखने को मिलता है, इस जोन के आसपास अगर मार्केट कुछ इस तरह का जोन बनाता है और फिर ब्रेकआउट करता है, तो शायद दोस्तों यहाँ पे हमें ये ब्रेकआउट सक्सेसफुल होते हुए दिख सकता है। या फिर दोस्तों मान लीजिए मार्केट यहाँ पे 42,000 के राउंड लेवल के आसपास भी अगर इस तरह का जोन बनाता है और फिर दोस्तों यहाँ पे डाउन साइड की तरफ आता है, तो फिर हमें यहाँ पे डाउन साइड की मोमेंटम ज़्यादा देखने को मिल सकती है। तो चलिए दोस्तों अभी हम देखते हैं निफ्टी में हमें किस तरह का मोमेंटम देखने को मिल सकता है। तो जैसा कि दोस्तों अभी हमने यहाँ पे निफ्टी का 15 मिनट का चार्ट ओपन कर लिया है। निफ्टी यहाँ पे गैप अप ओपन हुआ लेकिन सस्टेन नहीं हो पाया और इमीडिएटली इसमें भी आप सभी को फॉल देखने को मिला। और फिर दोस्तों यहाँ पे जो आज इसने लो लगाया है वो 17,850 के आसपास का यहाँ पे लो लगाया है। तो लगभग दोस्तों आप सभी को यहाँ पे 200 पॉइंट के मोमेंटम जरूर देखने को मिल गए हैं। और दोस्तों अगर देखिए यहाँ पे अगर हम बात करें तो यहाँ पे एक मार्केट ने अच्छा खासा सपोर्ट लिया था, जो कि मार्केट ने लगभग 17,750 के आसपास से आप सभी को यहाँ पे एक अच्छा बाउंस बैक देखने को मिला था। और फिर दोस्तों अभी मार्केट देखिए यहाँ पे कंटिन्यूसली डाउन साइड की तरफ आज के दिन आया है, जो कि एक अच्छा साइन नहीं है। क्योंकि दोस्तों देखिए मार्केट में क्या होता है ना, जब भी बाइंग आनी होती है तो मार्केट यहाँ से कम से कम ट्वेंटी परसेंट दस परसेंट के आसपास यहाँ पे रिट्रेसमेंट लेता है और फिर ऊपर की तरफ निकल जाना चाहिए था अगर इसको। लेकिन देखिए थोड़ा सा यहाँ पे अगर हम बात करें तो अभी भी यहाँ पे ये लेवल, ये लो लेवल इसका टेस्ट नहीं हुआ है, तो यहाँ से हमारे लिए ये लेवल अभी काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट होने वाला है, क्योंकि अगर मार्केट इसके नीचे कहीं ना कहीं ट्रैवल करने लगेगा तो फिर दोस्तों हम यहाँ पे और डाउन साइड के मोमेंटम हमें और एक्सपेक्ट करनी चाहिए। अगर मार्केट इस लेवल के नीचे निकलता है के नीचे, तो फिर दोस्तों हम यहाँ पे हमें 17,750 तक के टारगेट्स मार्केट इजीली दिखा सकता है। क्योंकि दोस्तों आप देखेंगे मार्केट को अगर ऊपर की तरफ जाना था तो ये ये यहाँ कहीं से आप सभी को रिट्रेसमेंट लेके मार्केट ऊपर की तरफ निकल सकता था, लेकिन इस तरह का सेलिंग आना ये एक अच्छी बात नहीं होती है मार्केट के लिए, क्योंकि जब एक बुलिश मार्केट होना होता है तो मार्केट कभी भी इस तरह का सेलिंग ज़्यादा नहीं दिखाता है। लेकिन देखते हैं दोस्तों कल अगर एग्जैक्टली ये लेवल के ऊपर मार्केट यहाँ पे 17,950 के ऊपर अगर निकलता है तो आप यहाँ पे बाइंग की पोजीशंस भी बना सकते हैं। क्योंकि दोस्तों फिर मार्केट यहाँ पे, क्योंकि आप देखेंगे तो यहाँ पे इस लेवल के आसपास आप सभी को एक पुल बैक देखने को मिला था, तो अगर मार्केट यहाँ से फिर ऊपर की तरफ जाएगा तो यहाँ पे कहीं ना कहीं डब्ल्यू पैटर्न का फॉर्मेशन बन जाएगा और इसके ऊपर फिर मार्केट में आप सभी को दोस्तों 18,050 तक का एटलीस्ट आप सभी को टारगेट देखने को मिल सकता है। और दोस्तों इस लेवल पे थोड़ा सा ध्यान देना है आप सभी को, अगर मार्केट यहाँ पे थोड़ा सा होल्ड करता है और फिर ब्रेकआउट करता है तो यहाँ पे दोस्तों आप सभी को फिर और अच्छे आप सभी को अपसाइड की टारगेट्स देखने को मिल सकते हैं। लेकिन दोस्तों आपको यहाँ पे थोड़ा सा बस इस चीज़ का ध्यान देना है, क्योंकि दोस्तों देखिए मार्केट क्या होता है, अगर यहाँ पे फ्लैट कहीं ना कहीं ओपन होगा और इस लेवल के नीचे आएगा तो फिर हम यहाँ पे सेलिंग की पोजीशंस को बनाने वाले हैं। क्योंकि दोस्तों फिर यहाँ पे क्या होगा, सेलर्स देखिए यहाँ पे बायर्स और सेलर्स यहाँ यहाँ पे आज पोजीशंस को होल्ड करके गए होंगे, तो यहाँ पे क्या होगा, अगर मार्केट नीचे आने लगेगा तो यहाँ पे बायर्स का स्टॉप लॉस हिट हो जाएगा और यहाँ पे कहीं ना कहीं बायर्स फिर निकल जाएंगे और यहाँ पे सेलर्स थोड़ा सा अपनी पोजीशंस को होल्ड करेंगे। क्योंकि देखिए यहाँ पे गैप डाउन तो ओपन नहीं होगा, यहाँ पे फ्लैट ओपन होने के कारण ये अपनी पोजीशंस को होल्ड कर देंगे और यहाँ पे अगर लोअर लो ब्रेकडाउन होता है तो फिर यहाँ पे फ्रेश सेलर भी ऐड होंगे, जिसके चलते आप सभी को यहाँ पे थोड़ा सा सेलिंग प्रेशर ज़्यादा देखने को मिल सकता है। अगर दोस्तों मार्केट यहाँ पे 17,750 के नीचे ट्रैवल करने लगता है तो दोस्तों हमें यहाँ पे फिर बड़ी सेलिंग भी देखने को मिल सकती है। तो दोस्तों हमारे लिए ये लेवल अभी बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट होने वाला है। अगर मार्केट इसके नीचे ट्रैवल करने लगता है तो दोस्तों फिर मार्केट हमें यहाँ पे 17,650 और 17,500 तक के भी मार्केट ईजिली फिर टारगेट्स हमें दिखा सकता है। तो मैं आशा करता हूँ दोस्तों आपको हमारी वीडियो अच्छी लगी होगी। अगर दोस्तों आपको हमारी वीडियो अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक करें और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। तो चलिए दोस्तों आज की वीडियो में इतना ही, मिलते हैं हम नेक्स्ट वीडियो में। जब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।